जय हिंद एवरीवन। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आप CISF Fireman का रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लिए थे और यहाँ पर डीवी भी क्वालिफाई कर लिया है, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर आपने क्वालिफाई कर लिया है, तो कहीं ना कहीं आपके अंदर एक सवाल तो चल ही रहा होगा कि आखिर कितनी कट ऑफ बनेगी मेडिकल के लिए और मेडिकल के लिए कुल कितने बच्चे जाएंगे, क्या वैकेंसी के डेढ़ गुना जाएंगे या वैकेंसी के तीन गुना बुलाए जाएंगे या फिर जितनी वैकेंसी है उतने ही बच्चे बुलाए जाएंगे मेडिकल के लिए। जो भी डाउट्स आपके अंदर चल रहा है सारे डाउट्स आज इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूँ और ये वीडियो खास करके आप ही के लिए है जो बच्चे CISF Fireman का रिटन एग्जाम क्वालिफाई करके और डीवी को भी क्वालिफाई कर लिए हैं, वो सभी इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना। आप सभी जानते होंगे वैकेंसी यहाँ पे ग्यारह सौ उनचास पोस्ट निकल के आई हुई थी और इनकी वैकेंसी बढ़ के यहाँ पे हो गई है सत्रह सौ इक्कीस पोस्ट। तो सत्रह सौ इक्कीस बच्चे जो हैं, इतने ही बच्चों का फाइनल में सिलेक्शन होगा, ठीक है, फाइनल में मतलब इतने, इतने ही बच्चों को यहाँ पर ट्रेनिंग करवाई जाएगी। अब कैसे और किस प्रकार से यहाँ पे बनने वाली कट ऑफ, सारी चीजें मैं आपको विस्तार से बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले आप अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से सारी चीजें बताई जाती हैं विस्तार से, ठीक है मेरे भाई। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि CISF Fireman में साफ साफ बताया गया था कि तैंतीस परसेंट और पैंतीस परसेंट पाने वाले अभ्यर्थी को यहाँ पे रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई कर दिया जाएगा नेक्स्ट स्टेज के लिए। अगर ऐसा ना लिखा होता तो यहाँ पर डीवी और मेडिकल आपका साथ में ही कंडक्ट करवाया जाता। अगर ऐसा बोला जाता कि रिटर्न एग्जाम के बाद आपकी कट ऑफ बनेगी और कट ऑफ के बेसिस पर ही आपको नेक्स्ट स्टेज के लिए बुलाया जाएगा, अगर ऐसा होता तो आप सभी का मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये साथ में होता, लेकिन ऐसा नहीं बोला गया। वो ऐसा बोला गया कि आप सभी को यहाँ पे रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई कर दिया जाएगा मिनिमम पास मार्किंग पर। तो सीआईएसएफ ने यहाँ पे एक दिमाग लगाया कि अगर नेक्स्ट स्टेज है तो नेक्स्ट स्टेज में हम यहाँ पे डीवी करवा देते हैं और डीवी के बाद हमारा यहाँ पे मेडिकल हो जाएगा, ठीक है। तो डीवी पहले रख दिया गया, बाकी डीवी में कुछ होता नहीं है सिवाय आप डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे वहां पे जमा कर देंगे, ऐसा ही होता है, ठीक है। बाकी कुछ उसमें खास कुछ होता ही नहीं। और जितने बच्चे यहाँ पे घबरा रहे थे कि डीवी में जाएंगे फेल हो जाएंगे, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, हम क्या करेंगे, कौन कौन डॉक्यूमेंट लेकर जाएं, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। जो बच्चा डीवी क्वालिफाई करके आया है आप उनसे पूछ लीजिएगा कि आखिर डीवी में हो क्या रहा है। डीवी में कुछ नहीं हो रहा, सिंपल जाओ डॉक्यूमेंट जमा कर दो बस चले आओ, इतना ही हो रहा है। बाकी कुछ घबराना घबराने की बात है ही नहीं उसमें, ठीक है। चलिए फिर कोई बात नहीं, अब तो आप डीवी क्वालिफाई कर ही चुके हो। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि डीवी जिस बच्चे ने क्वालिफाई की है उन बच्चों की कट ऑफ जो है वो लिस्ट कब जारी होगा। ये बहुत ही बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए। और मेडिकल जो है आप सभी की कब से कंडक्ट करवाई जाएगी, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं मेरे दोस्त आपकी मेडिकल को लेकर, तो मेडिकल जो है आप सभी का वो दिसंबर के मंथ में कंडक्ट करवाया जाएगा। ये बात यहाँ पे हंड्रेड वन परसेंट फिक्स है, ठीक है, क्योंकि दिसंबर में ही आप सबकी यहाँ पे मेडिकल करवाई जाएगी और जनवरी दो हज़ार चौबीस में आप सबको यहाँ पे ज्वाइनिंग भी दे दी जाएगी CISF Fireman की, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि तो आपकी कट ऑफ कब आएगी और इसके बाद कितनी कट ऑफ रह सकती है। मेरे भाई लिस्ट जो है आप सभी की वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में रिलीज कर दी जाएगी CISF की ऑफिशियली वेबसाइट पर। सीआईएसएफ की ऑफिशियली वेबसाइट पर जब आउट हो जाएगी तो आप वहां से डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आखिर कट ऑफ कितनी गई है। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे एक अप्रॉक्स कट ऑफ बताऊं तो यहाँ पर बच्चे जो क्वालिफाई किए जाएंगे मेडिकल के लिए, जितनी वैकेंसी है उतने ही बच्चे मेडिकल के लिए क्वालिफाई किए जाएंगे, क्योंकि सीआईएसएफ का रूल जो है काफी अलग है, खास करके फायरमैन के लिए रूल जो है काफी अलग है। बाकी में मैं नहीं जानता, क्योंकि बाकी में क्या होता है कि मेडिकल में भी तीन गुना बच्चे बुलाए जाते हैं ताकि उतने ही बच्चे बुलाए जाएं जिसमें कि उन सभी का पंचानवे परसेंट चांस रहता है सिलेक्शन पाने का, ठीक है। इसलिए उन सभी को बुलाकर वहां पे जो बच्चे मेडिकल फिट होते हैं उन सभी को एक तरफ करके उनकी फाइनल में कट ऑफ जारी कर दी जाती है। लेकिन सीआईएसएफ में ऐसा नहीं है। CISF Fireman में होता क्या है, जैसे आप डीवी क्वालिफाई कर लिए तो उतने ही बच्चे मेडिकल के लिए क्वालिफाई किए जाएंगे जितने की वैकेंसी है। ध्यान सुनिएगा, जैसे 1721 वैकेंसी है, ठीक है, तो 1721 बच्चों को ही मेडिकल के लिए मतलब बुलाया जाएगा, मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा 1721 बच्चे को। अगर मान लो 1721 बच्चे मेडिकल के लिए पहुंचते हैं और उसमें से 21 बच्चे मेडिकल पास नहीं कर पाए किसी कारण से और वो बाहर हो गए, तो क्या उनकी 21 जो खाली पोस्ट रहेगी वो खाली चली जाएगी? तो जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, वो जो 21 पोस्ट खाली रहेगी वो खाली ही चली जाएगी और नेक्स्ट टाइम जब कभी CISF Fireman की वैकेंसी आएगी तो उसी वैकेंसी में उस 21 पोस्ट को ऐड करके निकाल देंगे पब्लिक के बीच में, ठीक है। ये सारी चीज़ें होते आ रही है। फिलहाल देखा जाए तो एक प्रकार से गलत है, क्योंकि जिस बच्चे ने यहाँ पे रनिंग क्वालिफाई किया है, रिटन एग्जाम क्वालिफाई किया है, अगर वो पॉइंट अटक रहा है तो जो वैकेंसी खाली जा रही है उसमें उनको सिलेक्शन दे देना चाहिए और वो सीट भी यहाँ पे फुल हो जाए, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करेगी क्योंकि नोटिफिकेशन में जैसा रूल बताया गया है वैसे ही होगा। फिलहाल इसको लेकर आप परेशान मत होइए, ठीक है। और जिन बच्चों को यहाँ पे नाम आता है उन सभी बच्चों को यहाँ पे समझ लेना कि वो सारे बच्चे यहाँ पे सिलेक्ट हो चुके हैं, खाली उनको बस मेडिकल क्वालिफाई करना पड़ेगा और मेडिकल जिस प्रकार वो क्वालिफाई कर लेते हैं जैसे उन सभी समझ लेना कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका हूँ, सीधे उनके घर आएगी तो ज्वाइनिंग लेटर आएगी, ठीक है। ये सारी चीजें आपकी भर्ती में अब आगे होने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं मेरे भाई कि आप सभी की कट ऑफ जो है कब आएगी, कट ऑफ कितनी रह सकती है। तो मेरे भाई मैंने बता दिया कि दिसंबर के फर्स्ट वीक, दिसंबर के फर्स्ट वीक में ही आप सबकी कट ऑफ लिस्ट जो है सीआईएसएफ की ऑफिशियल साइट पर जारी कर दी जाएगी। आप उस लिस्ट को डाउनलोड करके उसमें अपनी कट ऑफ दे सकते हैं और उसके बाद जस्ट आपका एडमिट कार्ड भी 24 घंटे के अंदर देखने को मिल जाएगा CISF Fireman के मेडिकल का, ठीक है। और दिसंबर के मंथ में, मतलब दिसंबर के सेकंड वीक से ही आप सभी का मेडिकल भी स्टार्ट कर दी जाएगी और मेडिकल जैसे हो जाएगा उसके करीब 15 से 20 दिन बाद आप सबकी यहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर भी आना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि प्रोसेस में चल रहा है। सीआईएसएफ जो है बहुत ही तेजी से वर्क कर रहा है और हर एक भर्ती का यहाँ पे जल्दी जल्दी रिजल्ट जारी करेगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं मेरे दोस्त कट ऑफ अप्रॉक्स आपकी कितनी रह सकती है। तो मेरे भाई अगर हम बताएं यहाँ पे तो वैकेंसी आप सबकी स्टेट वाइज आई हुई थी और स्टेट में भी कैटेगरी वाइज, तो इस प्रकार से बताना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन तो भी मैं आप सबको अगर अप्रॉक्स करके बताऊँ, ये कोई ऑफिशियली कट ऑफ तो है नहीं, क्योंकि मैं अपने अनुभव और काफ़ी लोगों से बात करने के बाद, बहुत सारे बच्चों से मैंने बात किया है, उसके बाद मैं आप सबको यहाँ पे अगर एक कट ऑफ बताऊँ मेरे दोस्त, तो अगर आप उन पाँच स्टेट से आते हैं जिनकी कट ऑफ यहाँ पे हाई जाती है हर एक भर्ती में, तो अगर आप उन स्टेट से आते हैं तो आपकी कट ऑफ जो है मेरे दोस्तों यहाँ पे 75 प्लस ही होना चाहिए, उससे कम होने की कोई भी उम्मीद न रखना, ठीक है। उसके प्लस है तो हो सकता है आप सभी को यहाँ पे मेडिकल के लिए बुलाया जाए, इससे दो चार छः नंबर आगे पीछे हो सकता है, इसको लेकर आप ज़्यादा घबराइएगा मत। बाकी आप सभी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, उन पांच स्टेट को छोड़कर जिनकी कट ऑफ बहुत ही कम जाती है, अगर आप वहाँ से बिलोंग करते हैं तो आप सिक्सटी या फिर सिक्सटी फाइव पे भी यहाँ पे रख सकते हैं, इसमें भी पर भी आप सबको मेडिकल के लिए बुलाया जा सकता है, ठीक है। फिलहाल जैसे जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने वाले समय में जानकारी प्रोवाइड कराता रहूंगा, तो इसलिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से प्रॉपर तरीके से भर्ती जुड़ी जानकारी ही हमेशा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो फिलहाल चाहता हूं मैं आप सबसे इजाजत और मिलते हैं सभी से नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ। तब तक के लिए जय हिंद।